नमस्कार। बदलाव सृष्टि का नियम है और इस बदलाव के साथ सभी को सहज होना ही पड़ता है। इस वक्त मौसम भी बदलाव वाला है। मौसम ठंडी से गर्मी की तरफ रुख कर रहा है और ऐसे बदलाव के मौसम में सभी आयु वर्ग के लोग बहुत तेज़ी से बीमार होते हैं, परेशान होते हैं। तमाम तरह की परेशानियां होती हैं जो कभी-कभी आम जन समझ भी नहीं पाते हैं। तो आज इस प्रोग्राम में हम समझेंगे कि बदलते मौसम में क्या होती हैं बीमारियां, उनसे कैसे बचा जाए और कैसे स्वस्थ रहा जाए। और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है बनारस के जाने माने डॉक्टर के के सिंह। सर, आपका स्वागत और बहुत नमस्कार। सर, अभी मैंने कहा बदलते मौसम में ढेर सारी बीमारियां होती हैं, तो ये बदलते मौसम में ही क्यों होती हैं?
हाँ, इन आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। Badalate Mausam में बीमारियाँ क्यों ज़्यादा होती हैं? क्योंकि अभी ठंडी थी, ठंडी से जो है अब गर्मी आ रही है, तो टेम्परेचर का वेरिएशन होता है और इसको स्प्रिंग सीजन भी बोलते हैं। तो जब भी सीजन चेंज होता है, टेम्परेचर का वेरिएशन होता है, तो उस सीजन में और बीमारियों का, इन्फेक्शन का जो रेट होता है वो काफ़ी बदल जाता है। क्योंकि शरीर का जो हमारी बॉडी के सहने की क्षमता होती है, अभी ठंडी के हिसाब से हम लोग जो है एकस्टम्ड होते हैं। अब जैसे गर्मी आती है तो फिर हमारा शरीर भी उसमें एडजस्ट करता है। जो जब शरीर को एडजस्ट करने में थोड़ा समय लगता है, उसी बीच में हम आप लापरवाही बरतते हैं और पता लगा कि तुरंत अभी रूम में से निकल करके हाई टेम्परेचर में चले गए और फिर पॉल्यूशन है वहाँ भी चले गए, तो शरीर को भी एडजस्ट करने में समय लग रहा है, उस समय हम नहीं दे पाते हैं, जिसके वजह से काफ़ी बीमारियाँ हो जाती हैं। जैसे कि इस मौसम में आपको वायरल, वायरल बीमारियाँ जो होती हैं, सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, साथ में कभी-कभी जो है लोगों को पेट में भी दर्द होने लगता है, बोलते हैं साहब पेट में बहुत दर्द हो रहा है, लूज मोशन भी हो रहा है, उल्टी भी हो रही है। तो इस तरह से Badalate Mausam में ये सब बीमारियाँ बहुत का-, कॉमन हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा होती हैं।
ऐसे में अस्थमा के जो मरीज़ होते हैं उन्हें तो सांसों से रिलेटेड परेशानियां होती ही हैं, लेकिन जो आम इंसान होते हैं, बच्चे हो गए, बुजुर्ग हो गए, तो उन्हें भी सांसों की बीमारियां हो जाती हैं। कभी-कभी अ, इसी मौसम में चेहरे पर अजीब तरह से दाने आने लगते हैं, दाग हो जाते हैं और कह सकते हैं कि सुंदरता गायब होती है। तो ये भी क्या इसी वजह से और ये क्यों होता है?
हाँ, होता है। जो आप पूछ रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एलर्जिक, एलर्जिक रिएक्शंस। जब भी मौसम चेंज होता है, जैसे अब स्प्रिंग सीजन है तो इसमें पॉलन ग्रेन्स होते हैं, इन्वायरमेंट में बहुत सारे एलर्जेंस होते हैं, एलर्जेंस, जिसकी वजह से एलर्जी होती है। तो पॉलन ग्रेन्स हैं और धूल धक्कड़ है, तो ये सब चीज़ें बढ़ जाती हैं। जैसे बढ़ती हैं ये सब चीज़ें जब किसी के भी शरीर के अंदर जाती हैं तो बहुत लोग को, अधिकतर लोग को ये सूट नहीं करता पॉलन ग्रेन्स या ये सब चीज़ें, तो उसके वजह से एलर्जी होती है तो एलर्जी जो बॉडी रिएक्ट करती है वो रैशेस के रूप में करती है, दाने निकल जाते हैं, चेहरे पर निकल जाते हैं, शरीर में निकल जाते हैं। तो इसमें भी मतलब लोगों को ध्यान देना चाहिए कि Badalate Mausam में जैसे सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी मैंने बताया, आपने पूछा कि बच्चों को या बुजुर्ग को सांस की परेशानी रहती सबको, इन लोगों को थोड़ा ज़्यादा होती है।
ज़्यादा हो जाती है।
बच्चे बुजुर्गों को जो सांस की परेशानी या कोई भी चीज़ बीमारी तुरंत पकड़ लेती है, उसमें होता है कि इम्यूनिटी, शरीर की जो क्षमता होती है जिसको बॉडी इम्यूनिटी बोलते हैं, बच्चों में या बुजुर्गों में थोड़ा इम्यूनिटी कम होती है, इसलिए ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं बीमार होने के लिए। और बच्चों में या बुजुर्ग में जो खांसी की या सांस की समस्या होती है इस सीजन में बढ़ जाती है। अगर पहले से एलर्जी है, एक होता है एलर्जी, एक होता है अस्थमा। बुजुर्ग में एस्थमेटिक अटैक्स हो सकते हैं, बच्चों में जनरली शुरू में नहीं होते हैं, एलर्जी से शुरू होता है। लेकिन एलर्जी पर अगर आपको सर्दी, जुकाम, खांसी बढ़ रहा है और अगर आप प्रिकॉशन ले लीजिए, सही हो जा रहा तो ठीक है, नहीं सही हो रहा तो एक अच्छे चिकित्सक को दिखा लेना चाहिए, क्योंकि यही एलर्जी आगे चल के एस्थमेटिक दमा जिसको आप बोल रही हैं, वो दमा का रूप ले लेता है। दमा का रूप तब लेता है जब कि आपके लंग्स के फेफड़े के कुछ सेल्स डैमेज हो जाते हैं। तो इस पर जो है बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। आपको सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी हो तो समय से इसका इलाज करना मैंडेटरी है। उसी तरह से जो एलर्जी बोल रही हैं, जो दाने निकल जाते हैं, तो दाने भी निकल जाते हैं, तो इसका जो घर पे इलाज है, पहले कि आप अगर निकल रहे हैं तो आप जा कर के अपने मुंह को, हाथ को, शरीर को अच्छे से पानी से धो लीजिए, तो जो भी बॉडी पे एलर्जन रहेंगे काफ़ी साफ़ हो जाएंगे, उससे भी काफ़ी चीज़ें कम हो जाती हैं। और अगर उससे नहीं कम होता है तो आप अपने नियर बाय किसी भी चिकित्सक को दिखा करके एंटी एलर्जिक सिंपल सी दवाई आती है, अगर उसको भी खा लेंगे तो उससे आपको आराम हो जाएगा।
यानी कि जब परेशानी कोई भी शुरू होती है तो हमें खुद से इलाज नहीं करना है, हमारे चिकित्सक से हमें परामर्श लेके फिर हमें इलाज करना है ताकि हम किसी भी परेशानी को बढ़ने से पहले रोक सके। सर, अभी आपने बात बात में कहा इम्यूनिटी, ये बहुत बड़ी बात है और ज़्यादातर लोग भी नहीं समझ पाते हैं कि इम्यूनिटी कमज़ोर होने की वजह से ही रोग होते हैं हमें। तो खान पान जो सबसे अहम होता है वो नहीं समझ पाते लोग, तो ये भी बहुत ज़रूरी है, इसके बारे में बताइए।
हाँ, शरीर की जो क्षमता होती है, इम्यूनिटी जो होती है, हमारे खान पान पर और शरीर के व्यायाम पर जो है काफ़ी निर-, निर्भर करता है। जैसे कि अगर हम लोग बैलेंस डाइट खाते हैं, बैलेंस डाइट में हो गया कि आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए, बहुत ऑयली फूड नहीं खाना चाहिए, और खाने का एक सिस्टम होता है, शरीर का एक सिस्टम है। सुबह का नाश्ता समय से होना चाहिए, दोपहर का खाना भी एक निर्धारित समय से होना चाहिए, और रात का भी जो खाना है वो निर्धारित समय से होना चाहिए। उसमें आधा घंटे एक घंटे का फेरबदल होना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं, पता लगा सुबह का नाश्ता नहीं किए, मार्केट में निकल गए, कुछ लोग जो है दोपहर का खाना मिस कर दिए, तो इससे भी शरीर की जो बॉडी इम्यूनिटी होती है उस पर बहुत फ़र्क पड़ता है। तो अगर आप बैलेंस डाइट, उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट का जो समुचित मात्रा बताई जाती है, अगर वो सब लेते हैं, फल लेते हैं, हरी सब्जी लेते हैं, तो इससे आपके शरीर की क्षमता जो है खाने की वजह से भी बढ़ती है। और साथ में नियमित व्यायाम, हर आदमी को अपने एज के अनुसार उसको नियमित व्यायाम करना मैंडेटरी है, चाहे योगासन हो और पैदल चलना हो। अपने लाइफ में एक घंटा minimum one hour thirty thirty minutes करके देना मैंडेटरी है। ये दोनों चीज़ अगर हर आदमी करता है तो उसकी बॉडी की इम्यूनिटी उसके एज के अनुसार हमेशा अच्छी रहती है, तो उसको बीमार पड़ने कम बीमार पड़ते हैं ऐसे लोग।
यानी कि हमारा स्वास्थ्य और हमारा जीवन हमारे हाथों में है। हम सही खान पान करके और अपने व्यायाम को सही करके अपने जीवन को सुखद बना सकते हैं। आपने इसके साथ साथ कहा खान और पान। अब हम आते हैं पानी पर। आजकल ज़्यादातर लोग घर में आरओ का पानी पी रहे हैं, तरह तरह के पानी हैं। तो आरओ के पानी पीने के कितने आ, कह सकते फ़ायदे हैं और कितने नुकसान हैं, और भी इसके तरह बहुत है ऐसा, तो पानी कितना दूषित है हमारे स्वास्थ्य के लिए?
फायदे हैं, कितने नुकसान हैं। अभी सभी लोगों को, हम लोगों को जो है शुद्ध जल पीना चाहिए और शुद्ध जल पीना एक तरह से मानव का अधिकार है। इस अधिकार का यूज सबको करना है। शुद्ध जल पीने से आपको पहले बहुत सारी बीमारियां जो जल के द्वारा होती हैं वो सब बहुत ही कम हो जाएंगी और बहुत सारी सारी बीमारियां हैं जो अशुद्ध जल पीने से होती हैं। जैसे आपने पूछा कि आरओ का पानी, तो आजकल केंट है, आरओ है, बिस्लेरी है, सब तरह तरह के मार्केट में शुद्ध जल के नाम पर चीज़ें आई हुई हैं। तो हमारा बताना ये ज़रूरी है कि जैसे कि जो भी केंट लगाते हैं या आरओ लगाते हैं, जो भी मशीन लगाता है आदमी, उससे ज़रूर देख लीजिए कि उसका पीएच सही मेंटेन रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि आरओ के पानी के वो लोग बिल्कुल ही सब चीज़ें उसमें से हटा देंगे, गड़बड़ कर देंगे, तो वो भी पानी लंबे समय तक यूज करने से शरीर की क्षमता घटती है। तो शुद्ध पानी पीना मैंडेटरी है, लेकिन शुद्ध पानी भी कितना शुद्ध होना चाहिए उसका भी मापदंड होता है। ज़रूरत से ज़्यादा पानी की सब चीज़ें निकाल देंगे तो वो शरीर के लिए वो भी पानी नुकसान होता है। ये यहाँ से हम आप लोगों को बताना चाहेंगे। और जो अशुद्ध जल है, जैसे कि आप मार्केट में जा रहे हैं, अपने साथ पानी नहीं ले गए हैं, अब आपको प्यास लगी है और आप किसी भी दुकान पर जा कर के जो कलेक्टेड पानी अब एक दिन का है कि दो दिन का है, उसको भी निकाल करके पब्लिक पीती है, आप भी देखी होंगी, हम लोग भी देखते हैं, वो बिल्कुल गलत है, ये नहीं करना चाहिए। अगर कहीं पर नल लगा हुआ है, बल्कि नल से चला करके तुरंत का पानी पी लीजिए, वो शुद्ध होता है, वो नीचे से आ रहा है।
जी।
तो शुद्ध पानी पीना मैंडेटरी है। शुद्ध पानी नहीं पिएंगे तो बहुत सारी बीमारियां, जैसे पेट की बीमारी होती है, आपको गैस्ट्रोएंटराइटिस हो सकता है, डायरिया हो सकता है, पेट में इन्फेक्शन हो सकता है। और अशुद्ध पानी पीने से ही आपको हेपेटाइटिस, वायरल हेपेटाइटिस जिसको जांडिस बोलते हैं, हेपेटाइटिस ए, ये हमेशा अशुद्ध पानी पीने से ही होता है।
यानी कि हम देख सकते हैं कि हमारा खान पान, हमारा ज़िंदगी जीने की शैली हमारे जीवन को सीधे तौर पर प्रभावित करती है। हम किस तरह से अपने जीवन को बदले। सर, एक बहुत ज़रूरी बात कि कोरोना जैसी भयावह महामारी से अभी हम उबर नहीं पाए हैं। समय समय पर इसकी एक वेव आ रही है जिससे सभी लोग परेशान हैं। तो ऐसे में अपने आप को कैसे स्वस्थ रखें? और एक और बात कि हर आयु वर्ग के लिए वैक्सीनेशन है और इधर हाल ही में 12 से 14 वर्ष के लिए बच्चों के लिए वैक्सीन है।
बच्चों के लिए, हाँ।
बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि अपने बच्चों को अभी तक ये वैक्सीन नहीं लगवाएँ, तो ऐसे पेरेंट्स को आप क्या कहेंगे, कितना ज़रूरी है ये?
नहीं लगवाना चाहिए। हाँ, पहले तो आपने पूछा कि कोरोना जो है इसके लिए हम लोग को क्या करना चाहिए। देखिए, कोरोना जब एक बार आ चुका है सोसाइटी में या वो धरती पर आ गया है कहीं से, तो ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ख़त्म होना बहुत ही मुश्किल काम है। जैसे कोई भी बीमारी आती है, एड्स आ गई, उसी तरह से हेपेटाइटिस आ गई, ये सब वायरल बीमारियां हैं। वायरल, तो वायरल बीमारियां जो होती हैं वो समय के अनुसार घटेंगी बढ़ेंगी घटेंगी बढ़ेंगी। हंड्रेड परसेंट इरेडिकेशन होना बहुत ही मुश्किल काम है। अभी कोरोना पर भी यह कह पाना कि हंड्रेड परसेंट कोरोना ख़त्म हो जाएगा धरती से, अभी ये कोई साइंटिस्ट या कोई भी आदमी ये बता नहीं पाएगा। तो हम लोगों को सबको ये मान के चलना चाहिए कि कोरोना के साथ हमको जीना है, लेकिन हम लोग कैसे अच्छे से जिएं कि हमको कोरोना ना हो।
ना हो।
तो उसके लिए जो प्राइमरी गाइडलाइन बताई गई है, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनना, अपने को सुरक्षित रखना, बॉडी की क्षमता सही रखना, और जो टीके आए हुए हैं अपने देश में या बाहर कहीं भी, तो टीके जो भी गवर्नमेंट गाइडलाइन बनाती है समय समय पर, वो लगवाना मैंडेटरी है, सबके लिए मैंडेटरी है, what ever the age. और जो अभी आपने पूछा कि बच्चों के लिए, तो बच्चों के लिए भी उतने ज़रूरी है जितना हमारे आपके लिए है। बच्चों के लिए तो और ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि उनकी इम्यूनिटी कम होती है, बच्चे अभी उतना अपना शरीर का ध्यान नहीं देते हैं और अभी उनको स्कूल कॉलेज जाना है, स्कूल कॉलेज में भी उनको कितना भी आप कह लीजिए सोशल डिस्टेंसिंग, लेकिन जो अभी हम देख रहे हैं बच्चों को सट सट के बैठाते हैं।
और ज़रूरी है।
अगर किसी एक बच्चे को हुआ है तो एक लाइन से पूरे क्लास को हो जा, हो जाएगा।
पूरी क्लास जी।
तो इसलिए आपके यहाँ से मैं पब्लिक को या सबको ये संदेश देना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि कोरोना जो बच्चों के लिए आया है वो प्योरली सेफ है, हंड्रेड परसेंट सुरक्षित है और आपका बच्चा एकदम सुरक्षित रहेगा। तो इसलिए उसको आप लोग जा कर के अपने केंद्र पर जहाँ भी लग रहा है उसको लगवाएं, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बच्चा, आपका बच्चा हमेशा सुरक्षित रहेगा।
तो आपने देखा कि वैक्सीनेशन हमारे लिए कितना ज़रूरी है और ये आज ही करवाएं। जिन्होंने नहीं किया है अभी तक अपने बच्चों को वैक्सीन नहीं लगवाई है, वो आज ही रजिस्टर्ड करें और लगवाएं।
सर, एक और चीज़ देखने को में मिल रही है कि कोरोना शुरू हुआ तो हमने अपनी इम्यूनिटी पर ध्यान दिया। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने अपनी ज़िंदगी में सीखी और एक जो सबसे ज़रूरी चीज़ मास्क लगाना और सोशल डिस्टेंसिंग, ये सब चीज़ें कोरोना के अलावा भी हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाती है, कह सकते हैं मास्क।
हम्म, हम्म।
तो बीमारियों के साथ साथ प्रदूषण भी चरम पर है, हर तरह के प्रदूषण है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आज भी लोग मास्क लगाने से कतराते हैं, वो कोरोना हो या ना हो, वो मानते हैं कि मास्क लगाना बहुत ज़रूरी नहीं है। ऐसे लोगों को क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, देखिए आपने बहुत अच्छा पूछा है और पब्लिक को मैं ये बताना चाहूँगा, ये तो कोरोना की वजह से हम लोग मास्क लगाना शुरू कर दिए और अभी कुछ लोग नहीं लगा रहे हैं, लेकिन अगर आप रोड पर चलते हैं तो रोड पर आप भी देख लीजिए, पब्लिक भी देख रही, हम भी देख रहे हैं, रोड पर पोल्यूशन बहुत है, जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा है। जब भी टेस्टिंग होता है तो मैक्सिमम शहर का आता है कि पोल्यूशन इंडेक्स बहुत ज़्यादा है, जो डायरेक्ट मेरे फेफड़े को, डायरेक्ट जो भी सांस हम लेते हैं मेरे फेफड़े में जाता है, इसके बाद ऑक्सीजन के द्वारा तो बॉडी में जाता है, तो बॉडी हर और बॉडी के आर्गन को अफेक्ट करेगा, लेकिन हमारा फेफड़ा डायरेक्ट अफेक्ट होता है। तो अगर हम लोग मास्क लगाते हैं, जैसे जब अब मान लीजिए ट्रैफिक पुलिस है, वो उसको आठ घंटा ड्यूटी करनी है, वो लोग भी कभी लगाते हैं, हम ट्रैफिक पुलिस को भी देखते हैं कि कुछ लोग लगाए हैं कुछ नहीं लगाए हैं।
नहीं लगाए हैं।
ट्रैफिक पुलिस को हम यहाँ से ज़रूर बताना चाहेंगे कि वो हमेशा मास्क लगाए के रखें, whatever the season whatever the time, कोई भी टाइम हो कोई भी सीजन हो, क्योंकि वो लगातार पोल्यूशन में खड़े रहते हैं और उन लोगों को अक्सर देखा गया है कि उनको अस्थमा हो जाता है, क्योंकि बार-बार धूल के कण और बाकी कार्बन पार्टिकल जाते रहेंगे तो वो लंग्स को डैमेज कर देते हैं।
हम्म।
जिस आदमी को डेली रोड पर निकलना है, डेली दो चार घंटे एक घंटे चलना है रोड पर पोल्यूशन में, वो लोग कोरोना के अलावा भी मास्क लगाएं, जिससे उनका फेफड़ा सुरक्षित रहे, उनको एलर्जी कम से कम होगी, उनको एस्थमेटिक अटैक नहीं होंगे, तो बहुत सारी बीमारियों से आदमी बचेगा कोरोना के अलावा भी अगर वो मास्क लगाता है।
हम्म।
तो लगाना मैंडेटरी है, लगाना चाहिए लोगों को।
हम्म। हमारे देश में पर्व त्योहारों का बहुत उत्सव से मनाया जाता है। हाल ही में एक पर्व बीता, लोग खाने का जो शौक़ है सबका बहुत ज़्यादा होता है, पर पेट को मैजिक बॉक्स कहते हैं और ज़्यादातर लोग नहीं समझ पाते कि पेट की समस्या से ही हर तरह की परेशानियां शुरू होती हैं।
हम्म।
तो हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को आप बताएं कि खाना खाने का एक सही तरीका क्या होता है।
हाँ, आपने बोला ना कि पेट एक मैजिक बॉक्स है, तो एक सीरियल टीवी पर आता था बहुत पहले, लोग देखे होंगे सुनेंगे, भानुमति का पिटारा।
जी।
उस पिटारे में क्या है भानुमति को भी पता नहीं रहता था। तो पेट में हमारे ईश्वर ने इस, इतनी सारी चीज़ें दी हुई हैं जगह जगह, तो आम पब्लिक को तो बिल्कुल नहीं पता है, इवन डॉक्टर को भी पता होने के बावजूद भी बहुत सारी चीज़ें डॉक्टर भी बोलता है यार पेट में मैं ये डायग्नोसिस बनाया, लेकिन ये जांच में भी आया, लेकिन हम लोग बीइंग सर्जन जब कभी पेट को खोलते हैं तो जो जांच में आई, जो मैंने सोचा और पेट में वो दूसरा निकल गया, तो जो सुप्रीमो है वो सुप्रीमो ऊपर बैठा हुआ है।
हम्म।
तो डॉक्टर भी सब कुछ डायग्नोज करके पाँच परसेंट केस में देखता है कि जो डायग्नोसिस बनी और जो जांच में आया वो पेट खोलने पर नहीं मिला, तो इसीलिए उसका नाम दिया गया मैजिक बॉक्स दिया गया।
हम्म। हम्म।
और पेट में जब शुद्ध खाना, जो आपने बोला कि जो आप पेट के बारे में बताइए, खाने पीने के बारे में, तो पेट में जब शुद्ध खाना और बैलेंस डाइट जाएगा तो वहीं से खुराक सारे शरीर के अंग अंग को मिलता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जब वो खाना आपका बैलेंस्ड और शुद्ध रहेगा तभी आपका पेट भी सही रहेगा और सारे अंग और मस्तिष्क भी सही रहेगा। जैसे आप खाना बहुत स्पाइसी खाते हैं, बहुत ऑयली खाते हैं और आपका पेट ठीक नहीं रहता है, तो सारे जैसे अब हार्ट को भी जो जाएगा वहाँ कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, चीज़ें बढ़ेंगी, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, आपका जो माइंड भी दिमाग भी नहीं ठीक रहेगा। जो भी समुचित खाना सही ढंग से खाते हैं उनका दिल दिमाग सब कुछ दुरुस्त रहता है। तो इसलिए हम यहाँ से बताना चाहेंगे कि जो बैलेंस डाइट बोली जाती है, पेट सही रखने के लिए, शरीर सही रखने के लिए सुबह का जो नाश्ता होता है वो आप भरपेट करिए और उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट की मात्रा बैलेंस रहनी चाहिए। ये नहीं हो कि पता लगातार आपने केवल कार्बोहाइड्रेट खा लिए, एक्सेस चीनी खा लिए। ये भी नहीं होना चाहिए कि आपने बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खा लिया, बहुत ज़्यादा नॉनवेज, सुबह उठते ही नॉनवेज शुरू कर दिया, ये सब नहीं होना चाहिए। जैसे आपको उसमें दलिया हो गया, अंकुरित चना दाना हो गया, कुछ फल हो गया, ये सब मिला करके खाना चाहिए। नाश्ता कर, और नाश्ता आपको ऑलमोस्ट ठीक से समय से भरपेट करना चाहिए, क्योंकि जब सुबह उठता है आदमी तो उसको दिन भर काम करना है, तो जब दिन भर काम करना, आप नाश्ता सही नहीं करेंगे तो आपके सेल्स वर्क नहीं सही करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसी तरह और एक खाने के बाद जैसे नाश्ता आपने कर लिया तो चार से छः घंटे का अंतर होना चाहिए सेकेंड मील में। ये नहीं होगा अभी नौ बजे नाश्ता कर लिया, ग्यारह बजे खा लिए। अगर आप आठ से नौ के बीच में नाश्ता कर रहे हैं तो हमेशा खाना एक से दो के बीच में खाइए। चार से छः घंटा खाना को वर्क करने में और वहाँ से क्लियर होने में समय लगता है मिनिमम, तो पेट को रेस्ट मिलना चाहिए। लगातार आप पेट से काम कराएंगे तो पेट भी आपका बीमार हो जाएगा, तो आपको सुबह का नाश्ता आठ से नौ के बीच लेना चाहिए, साढ़े नौ तक।
बीमार हो जाएगा। जी।
खाना हमेशा जो है एक से तीन के बीच हो जाना चाहिए। उसी तरह डिनर भी आपका जो है सात से नौ के बीच हो जाना चाहिए। आजकल प्रचलन हो गया है जो नए बच्चे हैं देर तक जगते हैं और वो सब देर में खाते हैं। अब ग्यारह बजे खाएंगे, बारह बजे खाएंगे, देर तक जगेंगे, उसका शरीर पर इफेक्ट हमेशा खराब पड़ता है। बच्चों में जो पहले बीमारियां कभी नहीं देखी गई, जो बड़ों में होती है वो बच्चों में अब देखी जा रही है, ड्यू टू स्ट्रेस और सही समय पर भोजन नहीं करना और सही समय पर नहीं उठना।
अब देखी जा रही है। तो दर्शकों, देखा आपने कि हमारा खान पान, हमारी जीवन शैली बदलकर हम अपने जीवन को बहुत सुखी बना सकते हैं, बहुत बेहतर बना सकते हैं। डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए, इतनी अच्छी जानकारी हमसे साझा की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।